Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों आज है 30 जुलाई और आज की इस वीडियो में हम 30 जुलाई से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और देखिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों का एक कन्फ्यूज़न दूर कर देती हूँ। कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को ये बताया था कि जो भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं इनका उल्लेख है आर्टिकल 74 से लेकर के 78 तक। इसमें कुछ स्टूडेंट के ये कमेंट आए थे कि यदि इन आर्टिकल्स में प्राइम मिनिस्टर के बारे में बताया गया है तो आर्टिकल 76 इसमें तो बताया गया है अटॉर्नी जनरल के बारे में, तो इसी को लेकर के काफ़ी लोग कंफ्यूज भी थे, तो इसे मैं आप लोगों को क्लियर कर देती हूँ एक एक आर्टिकल समझा करके। तो देखिए यदि हम बात करें आर्टिकल 74 की, तो आर्टिकल 74 ये कहता है कि राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद का गठन किया जाएगा। मंत्रिपरिषद का गठन तो किया जाएगा, लेकिन इसके प्रमुख होंगे भारत के प्राइम मिनिस्टर। तो 74 आर्टिकल ये प्राइम मिनिस्टर से रिलेटेड है। यदि हम बात करें आर्टिकल 75 की, जो ये कहता है कि जो भारत के प्रेसिडेंट हैं ये नियुक्ति करेंगे भारत के प्राइम मिनिस्टर की, यानी कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं आर्टिकल 75 के अंतर्गत। जो आर्टिकल 76 है जिसमें कि आप लोग कंफ्यूज हो रहे थे, इसमें बताया गया है अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति के बारे में। अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी, जो कि भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है। तो ये बताइए आप मुझे, भारत का, भारत सरकार ये तो प्राइम मिनिस्टर ही हुए ना, क्योंकि जो भारत के प्रेसिडेंट होते हैं ये तो नाम मात्र के प्रमुख होते हैं, यानी कि एक औपचारिक प्रमुख ही होते हैं, इन्हीं के नाम पर सारे काम होते हैं, लेकिन करते कौन है? प्राइम मिनिस्टर ही। तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइए, अटॉर्नी जनरल का उल्लेख है आर्टिकल 76 में ही। जो आर्टिकल 77 है वो ये कहता है कि जो भी काम होंगे ये प्रेसिडेंट के नाम पर ही होंगे। और आर्टिकल 78 ये बताता है प्राइम मिनिस्टर के कर्तव्य के बारे में। तो ये आप याद रख सकते हैं और कंफ्यूज मत होइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में ग्लोबल टाइगर डे ये कब मनाया गया है? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है 29 जुलाई को। और ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो देखिए टाइगर के कंजर्वेशन यानी कि इनके संरक्षण के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। यदि हम बात करें टाइगर की, तो देखिए दुनिया में बाघों की आबादी का जो 70% हिस्सा है ये भारत में ही है। भारत में बाघों की संख्या है कुल नौ सौ सड़सठ, यानी कि 2967। इसे आप करंट से रिलेट कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को ये बताया था कि अभी हाल ही में जो 2018 का टाइगर सर्वे था, 2018 ईयर आप याद रखेंगे, इसे अभी हाल ही में Guinness book of world record में दर्ज किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि देखिए ये दुनिया का सबसे बड़ा camera trap wild life survey था 2018 का, जिसने कि अपना नाम दर्ज कर लिया है Guinness book of world record में। अब यदि हम जुलाई मंथ के अन्य इंपॉर्टेंट डेज डिस्कस करें तो 23 जुलाई को मनाया गया है नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे, यानी कि राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। 26 जुलाई को मनाया गया है कारगिल दिवस, यानी कि कारगिल विजय दिवस के रूप में। और 28 जुलाई को क्या मनाया गया है? वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, जिसकी थीम थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में लखनऊ में स्थित एक सड़क और चौराहे का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो देखिए ये रखा गया है पूर्व सांसद और राज्यपाल रह चुके लालजी दास टंडन के नाम पर, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया भी था इनका भी हाल ही में निधन हुआ है और इन्हें ही ट्रिब्यूट देने के लिए लखनऊ का एक चौराहा है जिसका नाम है चौक चौराहा और एक रोड है जिसका नाम है लखनऊ हरदोई रोड। इन दोनों का ही नाम बदल कर किया गया है लालजी दास टंडन के नाम पर। देखिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं नाम बदलने की, तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि इसी वर्ष श्यामा प्रसाद मुखर्जी, इनके नाम पर तीन जगहों के नाम बदले गए हैं। एक तो है चेनानी नासरी सुरंग, जो कि स्थित है जम्मू कश्मीर में, और ये जम्मू और श्रीनगर के बीच की दूरी को 31 किलोमीटर तक कम करती है। इसका नाम बदलकर किया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर। साथ ही कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट, इसका नाम भी बदलकर किया गया है इन्हीं के नाम पर। तीसरा आप ये याद रख सकते हैं, अभी हाल ही में जुलाई में यानी कि 6 जुलाई को जब इनकी 119वीं जन्मदिन मनाया गया तो इसके उपलक्ष्य में जो झारखंड में स्थित है आई ए आर आई बिल्डिंग, यानी कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, इस बिल्डिंग का नाम बदल कर किया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर। यदि हम बात करें सुषमा स्वराज जी की, तो इनके नाम पर भी तीन जगहों के नाम बदले गए हैं। एक तो है अम्बाला बस स्टैंड, दूसरा है प्रवासी भारतीय केंद्र जिसका नाम बदलकर किया गया है सुषमा स्वराज भवन, तीसरा है विदेशी सेवा संस्थान जिसका नाम बदलकर किया गया है सुषमा स्वराज विदेशी सेवा संस्थान। अब यदि हम लास्ट ऑप्शन को डिस्कस करें तो जो अरुण जेटली जी हैं, इनके नाम पर कुछ समय पहले ही जो दिल्ली में स्थित फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है, इसका नाम बदलकर किया गया है अरुण जेटली स्टेडियम। और इसी स्टेडियम में एक पवेलियन है जिसका नाम विराट कोहली के नाम पर रखा गया है। साथ ही हरियाणा के फरीदाबाद में जो एन आई एफ एम है, यानी कि national institute of finance management, इसका नाम बदलकर भी किया गया है अरुण जेटली जी के नाम पर। हम बात कर रहे हैं लखनऊ की, तो जब अटल बिहारी वाजपेयी जी का निधन हुआ था 2018 में, तब लखनऊ में स्थित जो हजरतगंज चौराहा है, इसका नाम बदल कर किया गया था अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ही, यानी कि अटल चौक कर दिया गया था। तो देखिए नाम बदलने की बात की जा रही है तो एक क्वेश्चन से हमने 11 बदले गए नाम याद रख लिए हैं जो कि करंट से रिलेटेड हैं।
नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने किस देश को 10 ब्रॉड गेज Railway इंजन दिए हैं? तो ये दिए गए हैं बांग्लादेश को। देखिए, आप इसे इजी तरीके से समझ सकते हैं। यदि आप करंट से रिलेट करें और समझना चाहें तो हाल ही में जो आंध्र प्रदेश का गुंटूर जिला है, वहाँ से बांग्लादेश को मिर्च का सप्लाई किया गया था, क्योंकि गुंटूर की जो मिर्च है वो वर्ल्ड फेमस है। और ये कैसे सप्लाई किया गया था? Railway के माध्यम से, यानी कि इंडियन Railway के थ्रू। तो यही है कि दोनों देशों के बीच रेल पार्टनरशिप और कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए अभी हाल ही में भारत ने बांग्लादेश को 10 ब्रॉड गेज Railway इंजन दिए हैं। यदि हम बात करें बांग्लादेश की तो ये स्थित है एशिया महाद्वीप में। कैपिटल क्या है? ढाका। करेंसी है टका। और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है इनका नाम है शेख हसीना, जिन्हें कुछ समय पहले ही अब्दुल कलाम अंतर्राष्ट्रीय स्मृति अवार्ड यानी कि अब्दुल कलाम इंटरनेशनल मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। और शेख हसीना ने बांग्लादेश की जो कैपिटल है ढाका, यहाँ से ई वीज़ा की भी शुरुआत की थी। और भारत और बांग्लादेश के बीच जो एक्सरसाइज होती है इसका नाम क्या है? संप्रति। तो ये आप याद रख सकते हैं। और देखिए, बांग्लादेश ही है जिसके साथ भारत सर्वाधिक सीमा शेयर करता है। कुल चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा है जो कि भारत शेयर करता है बांग्लादेश के साथ। और भारत के कुल पाँच राज्य हैं, वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, जो कि बांग्लादेश से लगे हुए हैं, यानी कि इसकी बॉर्डर से लगे हुए हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के पूर्व प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम है नजीब रज़ीक, इन्हें भी हाल ही में अदालत ने क्रांतिकारी मामले में 12 साल की सजा सुनाई है। तो ये सुनाई गई है मलेशिया के पूर्व प्राइम मिनिस्टर नजीब रज़ीक को। किस मामले में? क्रांतिकारी मामले में। और उन पर लगभग 370 करोड़ का जुर्माना भी लगाया गया है। और ये मलेशिया के ऐसे पहले नेता हैं जो कि किसी मामले में दोषी करार दिए गए हैं, नजीब रज़ीक। तो आप मैप में देख सकते हैं मलेशिया की लोकेशन। मलेशिया की यदि हम बात करें तो कैपिटल क्या है? तो ये है कुआलालंपुर। और ये मलेशिया की कैपिटल तो है ही, साथ ही मलेशिया की लार्जेस्ट सिटी ये कुआलालंपुर ही है। और देखिए जो कुआलालंपुर टावर है ये वर्ल्ड का चौथा हाईएस्ट टावर भी है, क्योंकि वर्ल्ड का सबसे बड़ा टावर ये तो है बुर्ज खलीफा जो कि स्थित है यूएई में। और चौथा हाईएस्ट टावर ये है कुआलालंपुर टावर। ये तो ही कैपिटल, करेंसी क्या है? तो ये है मलेशियाई रिंगित। और हम क्या डिस्कस कर सकते हैं? तो देखिए मलेशिया और सिंगापुर के बीच में एक स्ट्रेट है और इस स्ट्रेट का नाम क्या है? तो ये है मलक्का स्ट्रेट। अक्सर एग्जाम का पार्ट बनता है, इसलिए ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत की पहली सौर ऊर्जा से संचालित नौका ने गुस्ताव ट्रवे अवार्ड जीता है, इसका नाम क्या है? तो देखिए भारत की सौर ऊर्जा से संचालित ये जो पहली नौका है इसका नाम है आदित्य।
और इसने अभी हाल ही में, यानी कि इस नौका ने इलेक्ट्रिक बोट्स और बोटिंग में एक्सीलेंस यानी कि उत्कृष्टता के लिए ये अवार्ड जीता है और ये सोलर एनर्जी यानी कि सौर ऊर्जा से संचालित नौका है। नाम है आदित्य। अब देखिए यहाँ पर हम भारत के पहले की बात कर ही रहे हैं तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को ये बताया था कि अभी हाल ही में भारत का स्वदेशी ड्रोन जिसका नाम है भारत, इसे डेवलप किया गया है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा और इसे अब इंडियन आर्मी को सौंप दिया गया है एलएसी वाले एरिया में निगरानी रखने के लिए। जो शक्ति है, ये भारत का पहला स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर है, जिसे कि डेवलप किया है आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने। यदि हम बात करें प्राणवायु की, प्राणवायु जो कि भारत का एक पोर्टेबल वेंटिलेटर है, इसे आईआईटी रुड़की के शोधकर्ताओं के द्वारा डेवलप किया गया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में the India way strategies for an uncertain world ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए, ये लिखी गई है एस जयशंकर के द्वारा और ये अब लॉन्च की जाने वाली है। यदि हम बात करें एस जयशंकर की, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, यानी कि विदेश मंत्री हैं, और ये गुजरात से राज्यसभा सांसद हैं। ये तो है विदेश मंत्री, विदेश सचिव कौन है? तो ये है हर्षवर्धन श्रृंगला। और अभी हाल ही में विदेश मंत्रालय में सचिव पूर्व के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त की गई हैं रीवा गांगुली दास। और देखिए यहाँ पर हम बुक की बात कर ही रहे हैं तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि भारत के जो वाइस प्रेसिडेंट है एम वेंकैया नायडू जी, इन्होंने अपने कार्यकाल के दो वर्ष पूरे होने पर एक किताब लॉन्च की थी, यानी कि लिखी थी, जिसका नाम है लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग। लिखी गई थी एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा, लॉन्च की थी अमित शाह जी ने। यदि हम बात करें प्रसिद्ध राइटर अमीश त्रिपाठी की, तो अभी हाल ही में इनके द्वारा एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है लिजेंड ऑफ सुहेलदेव। विश्वनाथन आनंद, जो कि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के पहले विजेता भी हैं, इनके द्वारा अभी हाल ही में एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है माइंड मास्टर, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस फुटबॉलर ने Premier Leagues golden boot football award जीता है? तो ये भी हाल ही में जीता है जेमी वर्डी ने, जो कि एक प्रसिद्ध फुटबॉलर हैं। और ये किस फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं? तो ये खेलते हैं लिसेस्टर सिटी के लिए। और इन्हें ये अवार्ड क्यों दिया गया है? तो देखिए 2019-20 यानी कि इस एक साल के सेशन के दौरान इन्होंने 23 गोल किए हैं और 23 गोल करने के लिए इन्हें Premier League golden boot football award से नवाजा गया है। ऑप्शन में जो आप लोग नाम देख रहे हैं ये सभी ही फुटबॉलर से रिलेटेड हैं जो कि चर्चे में रहे हैं। यदि हम बात करें जॉर्डन जोहानसन की, तो इनके बारे में मैंने आप लोगों को दो दिन पहले बताया था। ये हैं कौन? तो ये हैं लीवरपूल, जो कि इंग्लैंड का एक फुटबॉल क्लब है। लीवरपूल के खिलाड़ी हैं जॉर्डन जोहानसन, जिन्हें कि अभी हाल ही में फुटबॉलर राइटर्स एसोसिएशन के द्वारा फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया है, जबकि इसी फुटबॉलर राइटर्स एसोसिएशन के द्वारा 2019 में फुटबॉलर ऑफ द ईयर ये चुने गए थे रहीम स्टर्लिंग, और ये भी बिलोंग करते हैं इंग्लैंड से, लेकिन ये खेलते हैं मैनचेस्टर सिटी फुटबॉल क्लब के लिए। जो प्रसिद्ध फुटबॉलर हैं लियोनल मेसी, लियोनल मेसी को अभी हाल ही में यानी कि अक्टूबर 2019 में फुटबॉल जगत का जो प्रतिष्ठित अवार्ड होता है बैलन डियोर, इससे नवाजा गया है। देखिए मेल कैटेगरी में बैलन डियोर से सम्मानित किए गए लियोनल मेसी, जबकि फीमेल कैटेगरी में सम्मानित की गई हैं मेगन रेपुनोई। यदि हम बात करें लियोनल मेसी की, तो ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? अर्जेंटीना से। और किस फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं? तो ये खेलते हैं बार्सिलोना के लिए। नेक्स्ट है, हाल ही में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय है इसके द्वारा कई कैटेगरी में कई अवार्ड दिए गए हैं, जिसमें से कि एक है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। तो इस अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं प्रोफेसर अशोक साहनी। तो ये तो हुई लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की बात। अब देखिए ऑप्शन में जो आपको तीन नाम दिख रहे हैं, इन्हें भी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के ही द्वारा कोई ना कोई अवार्ड दिया गया है। जैसे कि जो डॉक्टर इंद्रशेखर सेन हैं, इन्हें सम्मानित किया गया है यंग रिसर्चर अवार्ड से। डॉक्टर एस सुरेश बाबू, इन्हें सम्मानित किया गया है टेक्नोलॉजी के लिए नेशनल अवार्ड से, जबकि जो डॉक्टर एम ए आत्मानंद है ये सम्मानित किए गए हैं समुद्र प्रौद्योगिकी यानी कि ओशियन टेक्नोलॉजी में नेशनल अवार्ड के लिए। तो ये सभी अवार्ड है जो कि दिए गए हैं पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा। तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री ये हैं कौन? तो ये हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री भी हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? चांदनी चौक, दिल्ली। नेक्स्ट है, हाल ही में ए आई आई बी के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस की पांचवी वार्षिक बैठक में भारत की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया है? तो इसमें भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया है निर्मला सीतारमन जी ने। और कैसे पार्टिसिपेट किया है? वर्चुअली, यानी कि ये बैठक ऑनलाइन आयोजित की गई थी। तो देखिए ये जो बैठक है ये साल में एक बार आयोजित की जाती है और किस लिए आयोजित की जाती है? फ्यूचर में किए जाने वाले कामों के बारे में डिस्कस करने के लिए। और ये जो आयोजित की गई थी इस साल, इसकी थीम भी रही थी। थीम थी A I I B twenty thirty supporting Asia's development over the next decade. तो ये थी इसकी थीम। यदि हम बात करें एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? चाइना की कैपिटल बीजिंग में। और प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं जिन लिक्विन। और इसी बैठक में भारत की तरफ से हिस्सा लिया है निर्मला सीतारमन जी ने, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय वित्त मंत्री हैं, साथ ही कॉरपोरेट मामलों के भी मंत्री हैं और ये कर्नाटक से राज्यसभा सांसद हैं।
और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो फोर्ब्स है, इसके द्वारा विश्व की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट जारी की गई थी, जिसमें कि जो निर्मला सीतारमन जी हैं, ये ओवरऑल वर्ल्ड में है चौंतीसवें स्थान पर, जबकि टॉप पर हैं एंजेला मर्केल, जो कि जर्मनी की चांसलर हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्रालय का नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है? तो ये किया गया है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल करके। और देखिए, आप लोगों ने ये भी पढ़ा होगा कि अभी हाल ही में चौंतीस साल में पहली बार एक नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को भी मंजूरी दी गई है। और इसके बाद यानी कि इस नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को मंजूरी मिलने के बाद जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय है, इसका नाम बदल कर किया गया है शिक्षा मंत्रालय। प्रेजेंट टाइम में हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? तो ये हैं रमेश पोखरियाल निशंक जी और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है हरिद्वार, उत्तराखंड। अभी हाल ही में इनके द्वारा दो पोर्टल लॉन्च किए गए हैं, कर्तव्य पोर्टल और युक्ति पोर्टल। युक्ति पोर्टल की मैंने आप लोगों को फुल फॉर्म भी बताई थी, young India combating COVID nineteen with knowledge technology and innovation. ये है युक्ति पोर्टल की फुल फॉर्म, लॉन्च किया था रमेश पोखरियाल जी ने। देखिए, यहाँ से आप एक चीज़ रिलेट कर सकते हैं, पिछले वर्ष भी यानी कि 2019 में सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव के बाद एक नए मंत्रालय का गठन किया गया है और इस नए मंत्रालय का नाम है जल शक्ति मंत्रालय। तो दो मंत्रालयों के विलय के बाद यानी कि जो जल संसाधन मंत्रालय था, दूसरा जो नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय था, इन दोनों ही मंत्रालय को मर्ज करके एक नया मंत्रालय बना जिसका नाम रखा गया जल शक्ति मंत्रालय। और प्रेजेंट टाइम में जल शक्ति मंत्री ये हैं कौन? तो ये हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है जोधपुर, राजस्थान। तो ये आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में भारत के किस राज्य में दुर्लभ पीला कछुआ देखा गया है? तो इसका राइट आंसर था ओडिशा में। और ओडिशा में भी कहाँ? ओडिशा के बालासोर जिले में। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना की शुरुआत किसने की है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो अपना फीडबैक भी ज़रूर बताइएगा, जो कि आप लोग हमेशा ही बताते हैं। और इसे एटलीस्ट एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.